हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग एकदम स्वस्थ होंगे। तो आज की video हमारी बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत छोटी video होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियोस में जितने भी शॉर्टकट्स हैं जो आज तक हमें बहुत बहुत डिफ़िकल्ट लगते थे लर्न करने, तो उनमें से कुछ जो इम्पोर्टेंट है वो हम डेमो करके देखेंगे और साथ के साथ उसको लर्न भी कर लेंगे। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप कोशिश कीजिएगा कि आप हाथों हाथ जो है इनको कर लें, आप प्रैक्टिस करें डेली ताकि ये लर्न हो जाएं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इससे पहले जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपको सारे अपडेट्स टाइम टू टाइम मिल जाएंगे। तो सबसे पहले जाकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसी के साथ अगर आपने अभी तक प्लेलिस्ट चेकआउट नहीं की है तो प्लीज़ जाकर प्लेलिस्ट देखिए और ये देखिए कि कोई video मिस आउट तो नहीं हुई। English, जीएस, मैथ्स सबकी प्लेलिस्ट अलग बन गई है। तो चलिए शुरुआत करते हैं video के साथ। सबसे पहला पॉइंट आप देख सकते हो एम एस एक्सेल और वर्ड और ब्राउज़र हम तीनों के इसमें करने वाले हैं। सबसे पहला पॉइंट है, in M S Excel 2010 the command use to hide the columns is. अगर मुझे ये कॉलम है, फॉर एग्जांपल मैंने ये सेलेक्ट कर ली पूरी ए पे जाकर, और मुझे इस पूरी कॉलम को हाइड करना है, तो how will I hide this whole column. आपको एक साथ पूरी को हटाना है तो आप क्या करोगे? देखो दो ऑप्शंस हैं, या तो आपने इसको प्रेस किया, आप व्यू पे गए, चलिए मैं इसको ओपन करती हूँ। व्यू पे जाके आपको कुछ नहीं करना है, इसको हाइड करना है। अच्छा, एक दो चीज़ें बतानी है। अगर आप यहाँ से हाइड करोगे पूरी की पूरी वर्कबुक हाइड हो जाएगी। मैं कंट्रोल जेड प्रेस कर रही हूँ या अनहाइड प्रेस कर रही हूँ, आपकी वो वापस आ गई। अब अगर मुझे क्या करना है, मुझे सिर्फ इस कॉलम को हाइड करना है, सिर्फ इस कॉलम को, तो मैं कंट्रोल के साथ ज़ीरो प्रेस करूँगी। आप देख सकते हो अब यहाँ पर बी आ गया, ए ख़त्म हो गया है, तो ए जो है आपका हाइड हो गया। तो अगर आपको उसको वापस लाना है, आपने राइट क्लिक किया वहाँ पर जाके और जाकर और अनहाइड कर दिया, आपका ये वापस आ गया। Next, in M S Excel 2010, अच्छा अभी आपने कॉलम को प्रेस किया तो ज़ीरो किया, राइट? आप ऐसे याद रखना, कॉलम में कॉलम की अगर मैं बात करूंगी तो ज़ीरो, लेकिन अगर रो की बात करूंगी ये इतना लंबा, तो आपको प्रेस करना होगा इसको हाइड करने के लिए कंट्रोल नाइन, और सेम वही प्रोसेस है, आप बीच में जाएंगे, जब ये वाला सिंबल आ जाएगा राइट क्लिक करके आप अनहाइड कर देंगे या कंट्रोल जेड प्रेस कर देंगे तो आपका अनहाइड हो जाएगा। Hide option is present in view tab. अच्छा, क्वेश्चन आ सकता है कि हाइड अगर आपको कुछ करना है, वैसे कौन सा टैब में आएगा? अभी मैंने आपको बताया था व्यू में जाके हाइड का ऑप्शन आता है। अभी मैंने शॉर्ट कर रखा है तो आपको नहीं दिख रहा, मैं पूरा करूंगी तो आपको दिख जाएगा। ये रहा हाइड का ऑप्शन। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं len function in M S Excel 2010 returns the total number of characters in a string. मतलब क्या है, let me type any number here. अब मुझे क्या देखना है, अच्छा ये इस फॉर्म में, चलिए कोई बात नहीं, आपको नंबर <coughs> सॉरी गाइस दिख जाएगा, ये नंबर है। अगर मुझे ये देखना है इस नंबर में कितने डिजिट्स हैं, कितने कैरेक्टर्स हैं, तो I will use the function len. दूसरी चीज़, एम एस एक्सेल में हर चीज़ इक्वल टू, आप जितने भी फंक्शंस यूज़ करने वाले हो सभी इक्वल टू के बाद यूज़ होते हैं। तो लेन अगर मुझे चूज़ करना है तो मैंने लेन टाइप किया, मैंने ब्रैकेट लगाया, उसके बाद जिस भी नंबर में मुझे टोटल नंबर्स काउंट करने हैं, टोटल कैरेक्टर्स काउंट करने हैं, मैंने वो प्रेस किया, ब्रैकेट ऑफ एंड एंटर। तो इसमें टोटल टेन डिजिट्स थी। You can also count it from the here which is known as formula bar. Ten digits आपको टोटल दिख जाएंगी। तो लेन क्या करेगा, वो टोटल नंबर ऑफ कैरेक्टर्स बताएगा। नेक्स्ट, अगर आप कोई भी डिजिट लिखते हो एक्सेल में तो उसका जो ओरिएंटेशन है वो ऑटोमेटिकली किस तरफ होगा, यानी राइट होगा लेफ्ट होगा। तो आप देख सकते हो नंबर्स का अलाइनमेंट हमेशा राइट होता है और अल्फ़ाबेट्स का हमेशा लेफ्ट होता है। ये आप लर्न करके रखेंगे। दूसरी चीज़, ये जो आपको ये दिखाई दे रहा है ना, ये वाला पोर्शन, ये it is known as ribbon. अगर मुझे इस रिबन को हटाना है और मैं चाहती हूँ सिर्फ ये एक्सेल की वर्कबुक रहे, तो what is the shortcut for that? तो control plus F one is the shortcut. आप देख लो ऊपर से रिबन हाइड हो गया। और अगर आपको वापस दिखाना है तो आपको कुछ नहीं करना है। आ, देखो अगर आपने कंट्रोल एफ वन प्रेस किया, आप दोबारा प्रेस करोगे कंट्रोल एफ वन तो आपका ये रिबन वापस से आ जाएगा। आप ये सारे ट्राई कर सकते हैं साथ साथ, सो that आपको ये हाथों हाथ लर्न हो जाए। Next, Alt plus enter is used to write, uh, start a new line of text or add spacing between lines or paragraphs of text in a work uh, sheet. देखो मतलब क्या है, मैं यहाँ पे कुछ टाइप कर रही हूँ, आप देख रहे हो अगर लेंथ बढ़ रही है ना तो होगा क्या, ये स्ट्रेट जा रहा है। मुझे चाहिए कि एक ही सेल के अंदर आए, तो होम पे जाके इसको अगर मैं लंबा करूँ तो मैं, एक तरीका ये है, यहाँ <coughs> सॉरी गाइस, यहाँ पर जाकर इसको सेलेक्ट करके मैं रैप टेक्स्ट कर दूँ, लेकिन हर बार अगर मैं ऐसा करूँगी तो नहीं चलेगा। तो मैं एक तरीका और भी है, मैं जो भी टाइप कर रही हूँ, अब मुझे इसके बाद नेक्स्ट लाइन में आना है, तो मैं ऑल्ट के साथ एंटर प्रेस करूँगी तो इसी सेल में ऑल्ट के साथ एंटर प्रेस करूँगी तो ये इसी सेल में अपने आप आ जाएगा। आप देखो यही चीज़, तो alt plus enter is the shortcut for this, तो यही है alt plus enter. Next, the sum formula is used to sum all the numbers in a specific cell. एक फॉर्मूला होता है सम। फॉर एग्जाम्पल मुझे यहाँ पे सम लेकर आना है इन दोनों नंबर्स का, तो how will I do that? I will type equal sum, उसके बाद ब्रैकेट। अब मुझे इन दोनों को ऐड करना है तो मैं ये रेंज सेलेक्ट कर लूँगी, ब्रैकेट ऑफ एंड एंटर। तो यहाँ पर जो है इन दोनों का सम आ गया। तो सम फॉर्मूला ये होता है। चलिए next, the maximum number of characters that can be typed in a cell. एक सेल में कितने कैरेक्टर्स टाइप कर सकते हो? Three two seven six seven. Total static है, लर्न ही करना पड़ेगा। To go to view, sorry, ये व्यू टैब है, मुझे इसको सेलेक्ट करना है, लेकिन मुझे माउस से सेलेक्ट नहीं करना। मैं यहाँ पे कुछ टाइप कर रही हूँ, सडनली मुझे कुछ याद आया कि मेरे को व्यू पे जाना है, मुझे माउस यूज़ नहीं करना, तो what shortcut should I use और what is the shortcut for that. तो व्यू के लिए आपको मैं बता दूं, जितने भी शॉर्टकट्स ऐसे होंगे ना जो इन टैब्स को ओपन करेंगे, इनको insert, draw, page layout, formulas, इन सबको जो भी ओपन करेंगे, इन सबके शॉर्टकट ऑल्ट से शुरू होते हैं। तो ऑल्ट के साथ क्या प्रेस करने पे व्यू खुलेगा, तो व्यू खुलेगा आपका डब्ल्यू के साथ, ये last alphabet. Alt plus W अगर मैं प्रेस करूंगी, देखो व्यू का पूरा रिबन खुल गया यहाँ पे।
खैर नेक्स्ट आते हैं, when we select a range of cells, for example मैंने क्या किया, यहाँ पर गई मैं, आप देख रहे हो ये जो आपका है ना ये नेम बॉक्स कहलाता है, यहाँ पे इसका नाम आ गया ए वन। अब अगर मैं रेंज सेलेक्ट कर दूँ तो क्या नाम आएगा, तब भी सिर्फ स्टार्टिंग के सेल का नाम आता है, पूरी रेंज का नाम नहीं आता। अगर आपने इस रेंज सेलेक्ट की है बी थ्री से जी नाइन, बी थ्री से जी नाइन लो, तो यहाँ पर सिर्फ बी थ्री यानी फर्स्ट जो सेल है उसका नेम शो होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं मैक्सिमम जूम परसेंटेज। देखो ये जूम परसेंटेज है, परसेंटेज है सॉरी, तो मैक्सिमम जूम ये अभी हंड्रेड हो रखी है, मैक्सिमम कितनी हो सकती है फोर हंड्रेड, मिनिमम कितनी हो सकती है टेन परसेंट। तो ये आपको लर्न करनी पड़ेगी, मैक्सिमम फोर हंड्रेड है, मिनिमम टेन परसेंट। दूसरी चीज़, the tables created through table feature of M S Excel two thousand ten. अगर मैं मुझे यहाँ पर टेबल क्रिएट करनी हो तो मैं सेलेक्ट करूँगी एक रेंज, इंसर्ट पे जाऊँगी और टेबल पे क्लिक कर दूँगी। ओके, तो आप देख रहे हो यहाँ पर टेबल आ गई। तो इसके टेबल में एक बहुत यूनिक फीचर है कि इसमें अपने आप से फिल्टर्स आते हैं, आप किसी भी तरीके से फिल्टर कर सकते हो। फॉर एग्जांपल फिल्टर का मतलब मुझे सिर्फ उसको सेलेक्ट करना है जिसमें ये डिजिट हो फोर फाइव सिक्स फोर, तो मैंने इसको सेलेक्ट किया तो यहाँ पे सिर्फ वही शो होगा जिसमें फोर फाइव सिक्स फोर हो। मतलब ये कब काम आता है, जैसे आपने एक लिस्ट बनाई है उसमें अगर आपको अल्फ़ाबेटिकली उसको करना हो कि ए नाम वाले चाहिए तो आपको अपने आप इसमें फिल्टर्स आ जाएंगे और आप उसको कर सकते हो। F two is use to edit a cell. देखिए मैंने यहाँ लिखा कुछ भी, फिर मैं यहाँ लिख रही हूँ। अब क्या है कि मुझे इसको एडिट करना है, तो आप देख रहे हो अगर मैं सेलेक्ट कर रही हूँ ना तो पूरा सेलेक्ट हो रहा है, वो टाइपिंग वाला जैसे ये टाइप जिससे करते हैं वो चीज़ नहीं आ रही। तो अब या तो मैं डबल क्लिक करूँ, डबल क्लिक करते देखो आ जाएगा। अगर मुझे डबल क्लिक नहीं करना है तो कुछ प्रेस नहीं करना है, एफ टू प्रेस करो, देखो ये अपने आप आ गया। अब आप इसमें कुछ भी एडिट कर सकते हो। F two is the shortcut to edit a cell. To replace a text within the sheet we use, अगर मुझे किसी चीज़ को रिप्लेस करना है, फॉर एग्जाम्पल क्या करना है, मुझे शीट में रिप्लेस करना है, तो I will press control H. Control H आते ही तो <coughs> सॉरी गाइज, मान लीजिए मैंने यहाँ पे रिप्लेस करना है के, कोई भी नेम है मुझे उसको रिप्लेस करना है, अभी तो मैंने कुछ ऐसा लिख नहीं रखा, तो मैं यहाँ पे वो नेम प्रेस करूँगी जो मुझको रिप्लेस करना है और जिसके साथ रिप्लेस करना है यहाँ करके क्लोज कर दूंगी तो ये रिप्लेस ऑटोमेटिकली हो जाएगा। नेक्स्ट, आपसे दो तरीके से क्वेश्चन पूछते हैं, या तो आपसे पूछेगा नेम, ये सेल है इसका नेम क्या होना चाहिए, तो हमेशा पहले कॉलम का नाम आता है ए, फिर रो का नाम आता है वन। लेकिन अगर वो आपसे पूछे एब्सोल्यूट नेम बताओ, इसका एब्सोल्यूट नेम बताओ इस वाले सेल का, तो एब्सोल्यूट नेम में क्या फ़र्क होता है, कुछ नहीं होता है। जो ए वन है ना, इनके आगे डॉलर का सिंबल लगा देते हैं बस, तो डॉलर ए डॉलर वन, तो ये सॉरी डॉलर वन, ये हो गया absolute address of a cell. To insert a new worksheet, अब देखो ये वर्कशीट है, ये अभी शॉर्ट में कर रखी है इसलिए सिर्फ एक दिख रही है, अदरवाइज मिनिमम तीन वर्कशीट्स दिखाई देती ही हैं, ठीक है। तो जब आप <coughs> आपको अगर क्या करना है <coughs> सॉरी गाइस थोड़े गले की प्रॉब्लम है, but I hope you will adjust this. तो हाँ जी, अगर आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ शीट इंसर्ट करनी है तो या तो आप प्लस पे आपने यहाँ क्लिक किया, प्लस क्लिक करते एक और शीट इंसर्ट हो जाएगी। अदरवाइज एक और तरीका है, आप शिफ्ट के साथ एफ इलेवन प्रेस करो, आपकी एक और वर्कबुक अपने आप आ जाएगी। आप देखो अपने आप आ गई। इसके अलावा counting the number of cells, हाँ जी ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। एक मैंने क्या किया, देखिए मुझे, मैंने ये लिस्ट बना रखी है चार नंबर्स की, या फिर मैं कहूँ बहुत लंबी लिस्ट है। अब मुझे उन उसमें बहुत सारे नंबर्स हैं। अब मुझे क्या करना है, मुझे ऐसे चीज़ें देखनी है कि ऐसी कितनी एंट्रीज हैं जिनमें जो नंबर है वो सेवन थाउजेंड से बड़ा है। ये चार है, यहाँ तो चार है, आप बता सकते हो ना सेवन थाउजेंड से बड़े, बस ये तीन सेल्स में डिजिट्स हैं, अदरवाइज इन चारों में ये तो सेवन थाउजेंड से कम है। लेकिन अगर बहुत बड़ी लिस्ट हो तो आप क्या फंक्शन यूज़ करते हो, हम फंक्शन यूज़ करते हैं काउंट इफ। तो count if is used for counting the number of cells in a range with specific criteria in M S Excel 2010। अगर आपको एक स्पेसिफिक क्राइटेरिया को लेके सेल्स काउंट करने हैं तो काउंट इफ का इस्तेमाल करते हैं। आपने इक्वल टू लगाया, काउंट इफ यूज़ किया, ब्रैकेट। अब मुझे क्या करना है, रेंज सेलेक्ट करनी है। रेंज का मतलब जिनमें मुझे सिलेक्शन लेना है, ले लिया, कॉमा, क्राइटेरिया, क्राइटेरिया हमेशा <coughs> सॉरी इन्वर्टेड कॉमाज में हम यूज़ करेंगे। अब जैसे मेरा क्राइटेरिया है कि सेवन थाउजेंड से बड़ी होनी चाहिए डिजिट, तो greater than seven thousand, inverted commas close, bracket off, equal to. तो अब आप देखो थ्री आंसर आया क्योंकि तीन ही ऐसे सेल्स हैं, ये सेवन थाउजेंड से छोटा है। चलिए नेक्स्ट है to display current date with time in the cells. अच्छा अब आपको ये सेल है, इसमें आपको डेट भी चाहिए और टाइम भी चाहिए, तो आप क्या करोगे, कुछ नहीं करोगे, इक्वल टू लगाया, नाउ लिखा, नाउ का मतलब अभी, तो अभी की करंट डेट एग्जैक्टली आ जाएगा। इसके अलावा हम लोग बात करते हैं, अगर मुझे डेट डालनी हो तो एक और तरीका होता है कंट्रोल और सेमी कॉलन, इसमें भी आगे आएगा भी। सेमी कॉलन वो है जिसमें डॉट और कॉमा, यानी इस सिंबल की बात कर रही हूँ। तो कंट्रोल के साथ अगर आप प्रेस कर रहे हो सेमी कॉलन, सॉरी ये, तो आपकी अभी डेट आ जाएगी। आप देख सकते हो अगर मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे गई कंट्रोल और सेमी कॉलन, ये आपकी डेट आ गई। और इसी तरीके से अगर आप क्या कर रहे हो तो ये भी आ, आगे आ भी जाएगा इसी स्लाइड में। चलिए बात करते हैं to save and open file.
अगर आपको सेव करना है इसको, एक तो है कंट्रोल एस आप प्रेस कर सकते हो, आप यहाँ से सेव कर सकते हो। इसके अलावा एक और तरीका है शिफ्ट के साथ अगर आपने F12 प्रेस कर दिया ये सेव हो जाएगी और आप जो भी नाम देना चाहते हो आप वो नाम इसको दे सकते हो। In MS Excel 2010, the AutoSum feature helps us to add the contents of a cluster of adjacent cells. AutoSum क्या होता है? देखो सम में तो आपको पता लग गया, मैंने ये रेंज सेलेक्ट की थी, सम हो गया। लेकिन ऑटो सम में क्या एडवांटेज है, आपको कुछ सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं है। आपने इन सबको ऐड, आपने क्या किया, आपने इन सबको ऐड करना है, लेकिन आप ऑटो सम में एक एक्स्ट्रा सेल कलेक्ट सेलेक्ट करोगे जहाँ पे आपको सम चाहिए। होम पे ये ऑप्शन होता है इधर ऑटो सम का, ये जो सिग्मा का ऑप्शन दिख रहा है, आप क्लिक करोगे यहाँ पे आपका ऑटो सम यानी अपने आप इसका सम आ जाएगा। तो this is the auto sum, जिसमें एडजेसेंट सेल्स मतलब जो सेल आपने सेलेक्ट किया है उसके एडजेसेंट में जो भी होगा उन सबका सम आपको दिख जाएगा। In MS Excel 2010 match looks up values in reference और एरे। अगर अब मैं आपको बता रही हूँ मैच हम कैसे यूज करते हैं, MATCH। अब मुझे मैच का फंक्शन यूज करना है तो क्या करना है, देखो हम क्या करेंगे, हमें जो वैल्यू चाहिए हम वो देखेंगे। तो फॉर एग्जांपल मुझे देखना है 6565 डिजिट कहीं पर है या नहीं। लुकअप एरे यानी कौन से डाटा में आप देखना चाहते हो, मैंने ये सेलेक्ट कर लिया, ये मेरा डाटा है, कॉमा। आपको पता है जितना भी आपको ये कैसे पता लगेगा कि क्या क्या टाइप करना है, जब आप मैच लिखोगे या कुछ भी लिखते हो ना तो बराबर में लिखा हुआ आ जाता है। तो ऐसा नहीं है कि मुझे सब कुछ याद है, बट यहाँ लिखा हुआ आ रहा है। देखो पहले वैल्यू टाइप करनी थी, फिर एरे यानी एरे का मतलब सिलेक्शन, फिर मैच टाइप। अब मैच टाइप में क्या है, तीन देख रखे हैं। अगर इससे इस नंबर से छोटा चाहिए तो वन टाइप कर दो, एग्जैक्टली यही मैच चाहिए तो जीरो टाइप कर दो, बड़ा चाहिए तो वन टाइप कर दो, प्लस वन। तो मैंने क्या कहा, मुझे देखना है एग्जैक्ट वैल्यू है या नहीं, तो मैंने जीरो टाइप की, ब्रैकेट ऑफ और एंटर। नेक्स्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है फ्लोर फंक्शन। ऑल्दो ये अब तक जो टीचिंग के जॉब्स होते हैं जिनमें कंप्यूटर बहुत ज़्यादा आता था उनमें यूज़ होते हैं, तो इसमें आने के चांसेस थोड़े से कम है, बट स्टिल क्योंकि क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं तो ये बिल्कुल आप लोगों को कर लेना चाहिए। तो चलिए बात करते हैं। Floor function is used in MS Excel for rounding the number down. मैं फ्लोर फंक्शन अगर मैं यूज़ कर रही हूँ तो करती कैसे हूँ, फ्लोर ब्रैकेट कोई भी नंबर दे दूंगी, कॉमा और मैंने दे दिया थ्री। इसका मतलब है ट्वेंटी फाइव को राउंड ऑफ करो कि वो थ्री से डिवाइड हो जाए, लेकिन फ्लोर का मतलब होता है नीचे ज़मीन, राइट। तो मैं क्या करूँगी, नीचे का मतलब है इससे छोटी डिजिट इसमें आएगा आंसर, यानी ट्वेंटी फोर, क्योंकि ट्वेंटी फाइव, देखो ट्वेंटी फाइव के नज़दीक कौन कौन से नंबर्स हैं जो थ्री से डिविजिबल हैं, ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी सेवन। तो ट्वेंटी फोर छोटा है फ्लोर में ट्वेंटी फोर, लेकिन सेम फंक्शन होता है एक और सीलिंग। सीलिंग में क्या होगा, सीलिंग में होता है बड़ा नंबर, क्योंकि सीलिंग का मतलब है छत। तो देखो अगर मैं आपको बताऊं, सीलिंग किया ट्वेंटी सेवन कॉमा सिक्स। अब ट्वेंटी सेवन का जो नंबर है जो सिक्स से डिवाइड हो जाए ट्वेंटी सेवन के आसपास, एक है ट्वेंटी फोर और एक है थर्टी, तो सीलिंग का मतलब है छत, यानी ऊपर वाली वैल्यू पे जाना है, थर्टी इसका आंसर आएगा। आप देख सकते हो इक्वल सीलिंग ब्रैकेट ट्वेंटी सेवन कॉमा सिक्स, देखो थर्टी अपने आप आंसर आया। अच्छा, अगर मुझे क्या करना है, अभी मैंने सेल सेलेक्ट कर रखा है और मुझे क्या चाहिए, मुझे पूरी रो सेलेक्ट करनी है, तो एक तो तरीका है मैं सिक्स पे क्लिक कर दूं, लेकिन अगर if I don't want to use the mouse, मुझे माउस यूज़ नहीं करना है, तो क्या तरीका है कि पूरी रो सेलेक्ट हो जाएगी। आपको शिफ्ट के साथ स्पेस पे क्लिक करना है, ये पूरी रो सेलेक्ट हो जाएगी। अभी मैंने आपको बताया था कि अगर व्यू को प्रेस करना है तो क्या शॉर्टकट होता है, व्यू में लास्ट अल्फाबेट डब्ल्यू है ना, तो ऑल्ट प्लस डब्ल्यू। मुझे डेटा को सेलेक्ट करना है, डेटा रिबन को खोलना है, तो क्या शॉर्टकट होगा, alt plus A, last alphabet देख लो ए है इसके अंदर, तो अगर मैं ऑल्ट के साथ ए प्रेस कर रही हूँ तो डेटा का रिबन खुल गया। अच्छा, अगर मुझे इस पूरी वर्कशीट को सेलेक्ट करना है तो दो तरीके हैं, या तो मैं इस ट्रायंगल पे क्लिक कर दूं तो ये पूरी सेलेक्ट हो जाएगी, अदरवाइज कंट्रोल और ए प्रेस करूंगी, सॉरी कंट्रोल और ए प्रेस करूंगी तो ये पूरी वर्कशीट सेलेक्ट हो जाएगी। इसके अलावा जैसे मैंने ये चीज़ लिख रखी है, मुझे क्या करना है, स्मॉल केस में सब स्मॉल अल्फ़ाबेट्स में, अब मुझे ये चाहिए सब कुछ कैपिटल में लिखा है, तो I will use the function upper, U P P E R bracket. अब टेक्स्ट आ गया, यानी उस टेक्स्ट को सेलेक्ट करना है, तो I will select the text bracket off. आप देख लो ये सब कुछ कैपिटल में हो गया है। यहाँ पे देखो आप देख सकते हो अब सब कुछ कैपिटल में है। Next, to select one or more non adjacent worksheet. अब मेरे पास यहाँ पे तीन वर्कशीट्स हैं, मुझे इनमें से दो सेलेक्ट करनी है, लेकिन बराबर वाली हो या कोई भी हो, तो मैं कैसे सेलेक्ट करूंगी। Click the tab for the first worksheet, पहले वाले को सेलेक्ट किया, then hold down the control key, control press करो। अब आपको टू सेलेक्ट करनी है, देखो ये दोनों सेलेक्ट हो गई, वन भी और टू भी। थ्री भी सेलेक्ट करनी है तो थ्री भी सेलेक्ट हो गई। थ्री को अनसेलेक्ट करना है उस पर वापस से क्लिक करो। तो ऐसे सिलेक्शन के लिए हम क्या प्रेस करते हैं, control. Date value is use to convert a date that is stored. देखो अभी क्या है कि एक्सेल कुछ अपना काम भी करता है। जैसे मैंने यहाँ पे क्या किया, मैं <coughs> सॉरी गाइज, मैंने कोई नंबर लिखे हैं और मुझे ऐसा लग, एक्सेल को ये लग रहा है कि ये तो मैं डेट की फॉर्म में कन्वर्ट कर सकता हूँ, तो हम उसके लिए यूज़ करते हैं द फंक्शन डेट। मैंने डेट लिखा, ब्रैकेट लिया, ईयर, मंथ और डे। एक और चीज़, अगर आपका ईयर वो है जो चल रहा है और लेकिन आपने डेट ऐसी लिख दी जो भी फ्यूचर में आने वाली है मंथ में, तो ये प्रीवियस सेंचुरी का ले लेगा। जैसे मैं मान लीजिए लिख रही हूँ ट्वेंटी, ओके ईयर है ट्वेंटी थ्री, मंथ ले लिया ज़ीरो टू, डेट ले ली, डे ले लिया ट्वेंटी वन। अब आपको पता है ट्वेंटी वन अभी जो है अभी नहीं आई है, तो मैं क्या करने वाली हूँ, एंट्री जैसे मैंने लिया तो ट्वेंटी वन फरवरी नाइनटीन ट्वेंटी, तो ये लास्ट डेकेड का इन्होंने ले लिया, नाइनटीन ट्वेंटी थ्री आ गया इसमें। चलिए ऐसे ही एक और चीज़, अभी आपने अपर यूज़ किया था तो अपर यूज़ करते ही क्या हो गया, अपर यूज़ करते ही सारा का सारा जो केस है वो अपर केस में कन्वर्ट हो गया। लेकिन अगर मुझे सिर्फ फर्स्ट लेटर को कैपिटल करना है, बाकी स्मॉल रहने देना है, तो मैं क्या यूज़ करूँगी, I will use the function proper. मैंने प्रॉपर टाइप किया, ब्रैकेट लगाया, अब टेक्स्ट मुझे सेलेक्ट करना है तो I will select the text, bracket off and enter. आप देखो पहला कैपिटल है, बाकी सब कुछ स्मॉल है। दूसरी चीज़ स्टैटिक है, आप देख सकते हो यहाँ पे कि एम एस एक्सेल 2010 के वर्जन में कितनी रोज हैं, आप देख सकते हो कितनी लिखी हुई हैं, ten lakh forty eight thousand five hundred seventy six, और कितने कॉलम्स हैं, sixteen thousand three hundred and eighty four. यहीं पर 2003 का जो वर्जन है वहाँ पर कितने होंगी, sixty five thousand five hundred thirty six और टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स कॉलम्स हैं इसके अंदर। Exact checks whether two strings are exactly same और नॉट। देखो <clears throat> मैंने क्या किया, मेरे पास एक बहुत लंबी लिस्ट है, इधर भी लिस्ट है, इधर भी लिस्ट है, मुझे चेक करना है कि ये वाली जो जितने नंबर्स हैं क्या वो बिल्कुल सेम बी वाले नंबर्स के जैसे हैं या नहीं। तो I will use the function exact. जैसे अब क्या था, मुझे अभी तो मैंने सिर्फ ये दो सेलेक्ट करे हैं, मुझे क्या करना है, मुझे बस ये देखना है ये दोनों मैच कर रहे हैं या नहीं। तो एग्जैक्ट प्रेस किया, ब्रैकेट लगाया, टेक्स्ट वन, पहले टेक्स्ट को आप वो करो, कॉमा टेक्स्ट टू, एंटर। दोनों बिल्कुल सेम थे, ट्रू आ गया। अगर दोनों बिल्कुल सेम नहीं होंगे तो फॉल्स आ जाएगा। जैसे अगर मैं यहाँ पे करके दिखाऊं आपको, एग्जैक्ट मैंने टाइप किया, अब मैं क्या कर रही हूँ, मैं इसको मैच करना चाह रही हूँ इसके साथ, एंटर प्रेस किया तो ये दोनों सेम नहीं थे तो फॉल्स आंसर आ गया। मैं मिनिमम जूम परसेंटेज मैं बता चुकी हूँ, मिनिमम टेन परसेंट आप जूम कर सकते हो, मैक्सिमम फोर हंड्रेड परसेंट इसमें जूम कर सकते हो। अच्छा, अगर अब मेरे पास ये तीन वर्कशीट्स हैं, राइट, या मैं ये कहूँ कि मुझे क्या करना है, मुझे इस वर्कबुक को क्लोज करना है लेकिन बिना ये क्रॉस पे जाए, तो मैं क्या प्रेस करूँगी, कंट्रोल प्लस एफ फोर। आप करके देख सकते हो आपकी वर्कबुक क्लोज हो जाएगी। इसी के अलावा जैसे मुझे यहाँ पे, मैं यहाँ पर हूँ, अब मुझे क्या करना है, मेरे को इधर जाना है, यहाँ से पहले वाले पे जाना है, लेकिन मैं माउस का यूज़ नहीं करना चाह रही, तो मैं शिफ्ट के साथ टैब प्रेस करूँगी। और अगर आप लोग यूज़ कर रहे हो ना, आपको दिखेगा कि टैब पे दो एरोज बने हुए हैं। हम हमेशा नीचे वाली चीज़ें जो नीचे सिंबल्स बने हुए होते हैं वो हम डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर एक ही की पे ऊपर वाला जो भी सिंबल है उसको यूज़ करने के लिए हमें टैब यूज़ करना पड़ता है, तो हम टैब का इस्तेमाल हम तब करते हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ, हाँ आप देख भी सकते हैं, जैसे मुझे यहाँ था, मैं मैंने शिफ्ट और टैब यूज़ किया तो मैं पहले वाले सेल पर चली गई।
Sorry guys, shortcut to go to insert tab, insert पे जाना है। अच्छा ये लॉजिक नहीं था कि लास्ट अल्फाबेट यूज करते हैं, मैक्सिमम में लास्ट अल्फाबेट जैसे व्यू में डब्ल्यू है, डेटा में ए है, इंसर्ट में जो आप यूज करोगे आप यूज करते हो ऑल्ट प्लस एन, ऑल्ट और एन यूज करते ही आपका आ गया। और आपको पता है अगर आपको नहीं पता लग रहा किसका क्या शॉर्टकट है, ऑल्दो ये एमसीक्यू है तो आप कंप्यूटर पे देख के तो नहीं बता सको, आप ऑल्ट को प्रेस करके रखोगे ना तो आपको इनके शॉर्टकट सबके पता लग जाएंगे। फाइल का एफ है, होम का एच है, इंसर्ट का एन है, ड्रॉ का जे आई है, पेज लेआउट का पी है, फॉर्मूलाज का एम है, डेटा का ए, रिव्यू का आर है, व्यू का डब्ल्यू है और हेल्प का वाई है। चलिए, concatenate function is used to join several text items into one text item cell. अब मुझे करना क्या है, मुझे इस सेल में ये टेक्स्ट और ये टेक्स्ट को एक साथ लिखना है। अब या तो इतना लंबा लंबा मैं सारा लिखूं, otherwise I will use the function concatenate. Concatenate use किया, ब्रैकेट। अब जिस जिस टेक्स्ट को सेलेक्ट करना है, मैंने वन किया, कॉमा, अब टेक्स्ट टू इसको सेलेक्ट किया, ब्रैकेट ऑफ और एंटर। आप देखो इसके अंदर ये और ये दोनों ऐड हो गए हैं, आप देख सकते हो प्रॉपर। अगर मैं इसको लंबा कर दूं, सॉरी, इसके अंदर ये सब कुछ लिखा हुआ है, दोनों टेक्स्ट इसमें मिलाकर आ गए। नेक्स्ट की बात करते हैं टू प्रीव्यू। अच्छा अब मुझे क्या करना है, मुझे इसका प्रिंट लेना है, तो शॉर्टकट क्या है, इसका शॉर्टकट होता है कंट्रोल प्लस एफ टू। और याद कैसे करोगे, F two photo, F two से याद रखोगे फोटो, तो फोटो लेना है यानी प्रिंट प्रीव्यू लेना है तो कंट्रोल एफ टू आपको दिख जाएगा कि इस तरीके से प्रिंट होगा। चलिए, the shortcut to open the delete dialog box to delete selected cells is. अच्छा ये मैं बताती हूँ ये है कि I think यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो गई। ये सेवेंथ आप देख रहे हो सेवेंथ रो है, मुझे सिक्स, अब क्या हुआ, मैंने सिक्स में अपना डेटा टाइप कर रखा है, सेवन में डेटा टाइप कर रखा है। हुआ क्या, सिक्स और सेवन के बीच में एक रो मुझसे मिस हो गई। अब या तो मैं इस पूरे के पूरे को यहाँ से कट करके अगले में शिफ्ट करूँ, और लेकिन टेबल मेरी बन चुकी है, तो मैं क्या करूँगी, मैं सिक्स और सेवन के बीच में एक रो और इंसर्ट कर लूँगी। तो वो कैसे करते हैं, what is the shortcut for that. Seven पे गई, इसको सेलेक्ट किया, कंट्रोल और प्लस, कंट्रोल और प्रेस करते ही देखो आपकी, सॉरी ये बाद में ऐड होती है सिक्स और एट के बीच में, यानी यहाँ पे एक और आपकी रो ऐड हो गई। तो ये ये शॉर्टकट है। Next, the keyboard shortcut key to open the format cells. अच्छा मुझे क्या करना है, मुझे मुझे ये वाला जो सेल है मुझे इसको फॉर्मेट करना है। फॉर्मेट का मतलब इसका टेक्स्ट, हर चीज़ इसका स्टाइलिंग चेंज करनी है, तो फॉर्मेट होम पे मिलता है। अब इसकी शॉर्टकट क्या है, कंट्रोल शिफ्ट और एफ आपका आ जाएगा। इसमें जो भी लिखा है स्ट्राइक थ्रू करना है तो इस तरीके से स्ट्राइक हो जाएगा। सुपरस्क्रिप्ट है तो ऊपर लिखा हुआ होगा, सबस्क्रिप्ट है तो स्मॉल में लिखा हुआ होगा। फॉन्ट आप चेंज कर सकते हो, तो उसका शॉर्टकट क्या है, कंट्रोल शिफ्ट और एफ। चलिए, the remove duplicate function is found in the ribbon under the data tab. अब अगर मेरे को ये दिख रहा है कि कहीं पे मैंने क्या करा है, मैंने कुछ चीज़ें डुप्लीकेट कर दी हैं, जैसे यहाँ पे four five six four four five six ये है, अब मुझे क्या करा मैंने, मेरे को ये दिख रहा है, अच्छा इस एक, एक मिनट, एक काम करते हैं, I guess नहीं होगा। चलिए एक काम करते हैं, मैं ये डेटा वापस से इंसर्ट करती हूँ। चलिए अब मुझे क्या करना है, मुझे दिख रहा है इसमें ना ये डुप्लीकेट हो रहा है सिक्स फाइव सिक्स फाइव दो बार। अब मुझे क्या करना है, मुझे इसको रिमूव करना है। तो मैं क्या कहाँ से रिमूव करूँगी, ये रिमूव डुप्लीकेट का ऑप्शन कहाँ आता है, तो ये आता है आपका डेटा में। डेटा में जाओगे तो ये जो आपका शॉर्टकट है ये आपको पूरे में नहीं दिख रहा, इस ये सिंबल का मतलब होता है रिमूव डुप्लीकेट। अब मैंने इस पर क्लिक किया, अच्छा ओके, अब मैंने क्या किया, आ, ये मुझे लगता है कॉलम में मुझे करना पड़ेगा। चलिए अब मैंने इसको सेलेक्ट किया, I will select on remove duplicate. तो अभी मैं रिमूव डुप्लीकेट अगर करूंगी तो मुझे पता लग जाए, अच्छा इन्होंने सिलेक्शन जो है एक और ले लिया। अभी मुझे क्या करना है, सेलेक्ट ऑल, ओके, तो नो डुप, अच्छा एक सेकंड के लिए प्लीज़ आप लोग होल्ड ऑन करना। मैंने इसको सेलेक्ट किया, continue with the current selection, remove duplicate, select all. अब मैंने कॉलम बी को सेलेक्ट किया है, राइट, ओके किया, वन डुप्लीकेट वैल्यू, अब एक डुप्लीकेट वैल्यू थी और देखो अब वो हट चुकी है, ऑलरेडी रिमूव हो चुकी है। तो डुप्लीकेट फंक्शन डेटा टैब में आता है, उससे डुप्लीकेट्स रिमूव हो जाते हैं। Next is round function is use to round off the digits to a particular significant value. जैसे आपको पता है डेसिमल में सिग्निफिकेंट वैल्यू होती है कि आपको पता है कहाँ तक राउंड ऑफ करना है, तो राउंड ऑफ फंक्शन कैसे यूज करोगे, जैसे आपने कोई भी नंबर लिख दिया कॉमा, अब आपने प्रेस किया सिक्स, यानी सिक्स डिजिट्स तक, डेसिमल के बाद सिक्स डिजिट्स तक मेरे को चाहिए, तो ये आ जाएगा। देखो डेसिमल के बाद सिक्स डिजिट्स आई हैं, तो राउंड ऑफ का, राउंड का मतलब यही होता है। इसके अलावा कुछ फंक्शंस और हैं, जैसे इवन। इवन में क्या होगा मैं आपको बताती हूँ। इवन में क्या होगा, अगर आपने कोई भी नंबर लिखा इलेवन, तो इससे बड़ा जो भी नियरेस्ट इवन नंबर होगा वो आपको दे देगा। इवन अगर आप माइनस में नंबर ले रहे हो तो उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अगला नंबर ही देगा। ये ऐसा नहीं होगा कि जैसे माइनस में ऐसा होता है बड़े नंबर छोटे होते हैं, छोटे बड़े, उससे कोई मतलब नहीं है, माइनस एट आंसर दे देगा। अच्छा मैंने इक्वल टू नहीं लगाया तो इसलिए नहीं चला, देखो माइनस एट आंसर आ गया। इसी के साथ अगर मैं यहाँ पे ऑड की बात करूँ तो ऑड में भी सेम होगा, बड़ा नंबर मिल जाएगा लेकिन ऑड नंबर मिलेगा, जैसे इक्वल टू ऑड ट्वेंटी, तो अब ट्वेंटी से बड़ा ऑड नंबर नियरेस्ट कौन सा है, ट्वेंटी वन, तो twenty one will be the answer. इसके अलावा अगर मुझे ये निकालना है, मैंने ये क्राइटेरिया सेलेक्ट कर ला, कर, किया है, रेंज सेलेक्ट किया है कि इसमें कितने सेल्स आ रहे हैं, तो what is the method for that, count कैसे हम करेंगे। देखिए हम क्या करेंगे, मैथमेटिकल तरीका क्या है, रोज और कॉलम्स की मल्टीप्लाई कर देंगे। अब रोज और कॉलम्स कैसे निकालते हैं, जैसे आप एड्रेस देखोगे, जैसे अगर मैं बात करूं ए फोर से लेकर सी टेन तक, ये अब आपको मैं बता दूं कैसे आप काउंट करोगे।
सेल्स कितने होंगे टोटल, कितने सेल्स हैं आप कैसे कैलकुलेट करोगे? रोज की मल्टीप्लाई करोगे। अब रोज कैसे निकलती हैं? ये जो बड़े वाला नंबर है टेन, टेन में से माइनस करोगे फोर और उसमें वन प्लस कर दोगे तो ten minus four plus one यानी सेवन तो आ गई आपकी रोज। कॉलम कैसे पता लगाओगे? टोटल जो भी बड़ा वाला अल्फ़ाबेट होगा वहाँ से छोटे वाले अल्फ़ाबेट तक के आपको लेना है। ए बी सी आपको पता है टोटल तीन अल्फ़ाबेट्स आ रहे हैं, तीन <coughs> आपने मल्टीप्लाई कर दिया और आपका आंसर आ गया ट्वेंटी वन। तो ये तरीका होता है नंबर ऑफ सेल्स निकालने का। The limit of font size in M S Excel is, हाँ ये जो फॉन्ट साइज होता है ये इसकी लिमिट कहाँ से कहाँ तक होती है? एट से शुरू होगी और सेवेंटी टू तक होगी, आप लर्न करके रखेंगे। लेकिन मैनुअल यानी अगर मैं टाइप करना चाहूँ तो आप कहाँ तक कर सकते हो? फोर वन से फोर हंड्रेड नाइन तक खुद से आप टाइप कर सकते हो, बट इसके अंदर जो शो होगी वो एट से सेवेंटी टू तक होगी। ये मैं बता चुकी हूँ कि कुछ भी अल्फ़ाबेट लिखोगे वो लेफ्ट अलाइंड मिलेगा, ये रहा, और नंबर जो भी होगा वो राइट अलाइंड मिलेगा। ये मैं बता चुकी हूँ। अगर आपको डेट इंसर्ट करनी है, एक तरीका तो था कि आप नाउ लिख दो, उसमें डेट और टाइम दोनों आ जाएगा। अदरवाइज कंट्रोल के साथ सेमी कॉलन प्रेस करोगे आपकी डेट आ जाएगी। और टाइम अगर चाहिए तो कंट्रोल के साथ शिफ्ट और फिर सेमी कॉलन दबाओगे तो टाइम आपका आ जाएगा। इसके अलावा मिनिमम वर्कशीट्स कितनी होती है वर्कबुक में? तीन। मैक्सिमम वर्कशीट्स कितनी होती हैं? Two fifty five. बाय डिफ़ॉल्ट अगर आपने एक नई वर्कबुक खोली ये रही, तो इसके अंदर जो आपका आएगा साइज हमेशा इलेवन ही आएगा और आप देख सकते हो, और फॉन्ट हमेशा कैलिब्री आएगा। इसी के साथ to delete one word to the right side, अच्छा ठीक है, अब ये आपके एम एस एक्सेल का ख़त्म हो चुका है, मैं वर्ड का स्टार्ट कर रही हूँ। आप देख सकते हो मैंने वर्ड ये कुछ भी टाइप किया। अब मुझे क्या करना है, मेरे को यहाँ से ये जितना भी राइट साइड में है इसको सबको एक साथ डिलीट करना है। अगर मुझे सिर्फ <coughs> सॉरी गाइस जी, मुझे सिर्फ ए को डिलीट करना, मतलब अगर देखो लेफ्ट में कुछ भी डिलीट करना है I will press back space, मुझे राइट में डिलीट करना है आई विल प्रेस डिलीट। लेकिन अब मैं यहाँ पर हूँ, मुझे राइट साइड में जितना भी है सब कुछ डिलीट करना है, तो मैं कंट्रोल के साथ डिलीट प्रेस करूंगी, वो सब कुछ डिलीट हो जाएगा। इसके अलावा अब आप देखो मैं यहाँ पे टाइप कर रही हूँ, ये अल्फा, ये मैं पैराग्राफ बना रही हूँ यू कैन से। अब मुझे क्या करना है, अगला पैराग्राफ में स्पेसिंग डबल करनी है। यहाँ पे इतनी स्पेसिंग है, मुझे डबल करनी है, तो मैं कैसे करूँगी? कंट्रोल के साथ टू प्रेस कर दो, एंटर प्रेस करोगे देखो स्पेसिंग डबल हो गई, कंट्रोल टू प्रेस करोगे स्पेसिंग डबल हो गई। लेकिन अब मुझे वापस से जाना है तो कंट्रोल के साथ वन प्रेस करो, देखो स्पेसिंग उतनी ही आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। In M S Word 2010 if we press tab key within a table, अच्छा अगर मैं यहाँ टेबल इंसर्ट कर दूं एक, अब मैं इस पर हूँ, मुझे अगले उस पर जाना है सेल पे, तो मैं टैब प्रेस करूँगी, मैं अगले पे जाऊँगी, टैब प्रेस करूँगी, मैं अगले पे चली जाऊँगी। इसी के अलावा मुझे अगर स्पेलिंग चेक करनी है, कहीं पे मैंने कुछ गलत तो नहीं लिखी, तो how will I check the spell? I will press F seven and ये अपने आप से स्पेलिंग चेक खुल जाएगा, यहाँ पे आप स्पेलिंग चेक कर सकते हो। इसी के साथ इन अ क्रोम ब्राउज़र, अगर आपने क्रोम खोल रखा है और आपको ये देखना है कितना डाउनलोड्स क्या क्या आपने कर रखे हैं, उसका शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस जे, एक बार करके देख लीजिएगा जी। अब ये इंपॉर्टेंट है, फटाफट से करते हैं। ये मैंने टेक्स्ट लिखा, ठीक है, आप देख रहे हो लेफ्ट अलाइंड है। अब मुझे यहाँ पे राइट, ये सेंटर में लिखना है बिल्कुल, तो सेंटर का शॉर्टकट क्या है, कंट्रोल ई। आप देखो सेंटर में चला गया अपने आप, अब ये सेंटर में ही प्रेस होगा। इसी के साथ अब मैंने क्या किया, मैंने ब्राउज़र खोल रखा है और आप देखो इसके अंदर ये तीन टैब्स खुले हुए हैं, ठीक है। मुझे इस टैब से इस पे आना है विदाउट यूजिंग माउस, तो how will I do that? Control के साथ टैब प्रेस करूंगी, नेक्स्ट टैब पे आ गई, कंट्रोल के साथ टैब प्रेस करूंगी, मैं नेक्स्ट पे आ गई। तो कंट्रोल और टैब हम यूज़ करते हैं to navigate between the tabs. इसके अलावा मैं यहाँ पे कुछ लिख रही हूँ नंबर, मुझे लिखना है ट्वेंटी थ्री की पावर सिक्स, तो मैंने ट्वेंटी थ्री लिख दिया। अब सिक्स मुझे सुपर स्क्रिप्ट में चाहिए, ऊपर चाहिए, तो how will I do that using shortcuts? I will press control shift और प्लस। कंट्रोल शिफ्ट प्रेस एक साथ हम जब करेंगे तो अब आप जो भी लिखोगे वो ऊपर लिखा जाएगा, वापस कंट्रोल शिफ्ट प्लस करोगे नॉर्मल हो जाएगा। लेकिन ये तो था अभी आपका सुपर स्क्रिप्ट, मुझे लिखना है ओ टू, ऑक्सीजन का फॉर्मूला। अब मुझे सबस्क्रिप्ट में जाना है, तो अभी आपने सुपरस्क्रिप्ट में जाने के लिए कंट्रोल शिफ्ट प्लस किया था, अब मैं क्या करूंगी, कंट्रोल और प्लस, ये अपने आप नीचे जाएगा। टू प्रेस किया, कंट्रोल प्लस प्रेस किया, नॉर्मल हो गया। A table in M S Word, M S Word में जो आप टेबल इंसर्ट करोगे उसमें कितनी भी रोज इंसर्ट कर सकते हो, there is no boundation, but columns जो हैं वो सिर्फ सिक्सटी थ्री आती हैं। एम एस एक्सेल में जूम परसेंटेज कितना है मैक्सिमम, सॉरी ये मिनिमम होगा, ये टेन परसेंट है, और मैक्सिमम कितना होता है इसके अंदर आप देख सकते हो, मैक्सिमम होता है इसके अंदर फाइव हंड्रेड, मिनिमम कितना होता है ten percent. Control plus O zero. अच्छा देखिए मैंने क्या किया, ये मैंने वेब ये खोला, मैंने इसमें सर्च कर रखा है मून। अब मैं क्या कर रही हूँ, मैंने एक काम किया, मैं मैंने इसको जूम कर लिया, ठीक है। जब आप माउस पे क्लिक करते हो ना, जो उसकी बीच में रोलर होता है उसको आप प्रेस कर रहे हो तो वो अपने आप जूम हो गया। अब मुझे इसको नॉर्मल साइज पर लेकर आना है, how will I do that? I will press control plus zero, control और जीरो मैंने प्रेस की तो ये अपने आप नॉर्मल साइज पर आ गया। तो कंट्रोल जीरो यूज़ करते हैं डिफ़ॉल्ट साइज में जाने के लिए। मुझे मैंने क्या किया है, एम एस वर्ड है ये, एक्सेल में भी सेम था, ये वर्ड है, मुझे इसको क्लोज करना है तो control plus W, control plus W से कुछ भी चीज़ बंद हो जाती है। तो गाइज ये थी शॉर्टकट की video. I really hope आपको video समझ आई होगी, लेकिन ये video ज़रूर ट्राई करते रहिए। इसी के साथ एक और चीज़, कि computer की ई बुक्स अवेलेबल हैं एप्लीकेशन पे Hindi और English दोनों मीडियम में, तो आप बिल्कुल डाउनलोड कर सकते हैं, they are free of cost. अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो गो फॉर इट, आप फटाफट से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलते हैं regarding e books, exams, everything. इसी के साथ आपको पता है ऑफिसर बैच हमारा लॉन्च हो चुका है, जिसके अंदर आप कह सकते हैं कि इतने सारे जो सब आपकी जो मेन सब्जेक्ट्स हैं उन पे फोकस हमने पढ़ाई कराई हुई है। तो गाइज बिल्कुल जाकर इसको आ, सबसे पहले आ, आप एनरोल कीजिए। लेकिन अगर आपको चारों सब्जेक्ट नहीं चाहिए <coughs> सॉरी, तो आप पर्टिकुलर एक एक सब्जेक्ट के लिए भी इंडिविजुअल बैचेस ले सकते हैं। आप देख सकते हैं मैथ्स का द्रोणाचार्य बैच है, English का अमन त्रिवेदी सर का है, जीएस का शिवम सर और मेरा है, और रीजनिंग का हैप्पी राव सर का है। तो आप बिल्कुल इंडिविजुअल बैचेस में भी एनरोल कर सकते हैं। तो गाइज़ ये थी आज की video. I really hope आपको video पसंद आई होगी। अगर video पसंद आए तो बिल्कुल आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। मिलते हैं अगली video के साथ। Good bye and have a very nice day.